वेलकम बैक सातियों मैं विजय चोहान इंडिका कंप्यूटर टेक्नोलेजिय में आप सभी के सामने आज Microsoft Excel Software का Lecture 3 लेकर आया हूँ सातियों लाश्ट लेक्चर में Excel के Lecture 2 में हमने अपने Excel Software में कुछ फॉर्मूलों का यूज करना सीखा था आज हम जो फॉर्मूले यूज करते हैं उस पर आगे के कुछ फीचर सीखेंगे उनकी पेस सेटिंग बॉडर सेटिंग्स वगएरा से रिलिटिव उप्सन सीखेंगे सातियों सबसे पहले Microsoft Excel Software को उपन कर लेते हैं तो यह मैंने अपना पहले से ही उपन किया हुआ है यह मैंने मैक्सिमाइज कर लिया तो सातियों लाश्ट हमने जो उप्सन सीखे थे टोटल एवरेज मैक्से मीन यह सारे फॉर्मूले सीखे थे और इनको मैंने सौटक में तट से बताया था इनको जल्दी कैसे निकालते हैं तो यह जिसमें भी ना देखे हूं तो मैं आप से लेक्षर आपको बता समझा रहा हूं उसी तरीके से आप सीखेंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह समझपाएगा और आगी पीछे लेक्चरों को देखेंगे तो चलिए आगे चलते हैं तो जैसा कि मैं बता रहा था कि लैक्चर में आज हम अपने यह जो डेटा टाइप किया है कोई भी माननों, मार्क सीट, एट, पर एट, जट कोई भी चीज है, इसको print setting से related option, इसके और आपको border setting से related option और इसी के अंदर कुछ formulation से related option सीखेंगे, तो उसके लिए हम सीखेंगे, home menu के option बिल्कुल starting से first option है home, home में सबसे पहले आता है आपका ये cut, cut क्या होता है, matter को एक जगे से काट कर दूसी जगे ले जाने के लिए इसका यूज होता है साथियो ध्यान से देखना जैसे अभी हमने यो डाटा टाइप किया हुआ है इसमें माफ सीट में पहले नंबर पर कौन सो सब्जेक्ट है हिंदी दूसरे पर इंगले इस तरीके से हमनों हमसे किसी ने कहा कि पहले हिंदी के नहीं लेने पहले आठ के नंबर लेने आर्ट के पहले लाईए और हिंदी के पाद में लेसे यान इन दोनों को यह ओडोंको यह आर्ट वाला कोलम और हिंडी को इन्टर चींट करना है एक दूसरे की जगह है, अल्टा पल्टी करनी है इनके, तो कैसे करें, अब इसके लिए आपको सबसे पहले यह जो हिंदी के कोलम है, इसको सलेक्ट करना हो, ऐसे बी कॉलम पर क्लिक कर दीजे, यह पूरा सलेक्ट हो जाएगा नीचे तब अब यहां से कट पर क्लिक कीजें, क अब आप इसे उठातर आफ के उपर रख दोंगे, तो आप गए उपर लगने हो जाएंगे, तो इतनी हम अभी नहीं रखेंगे आप अभी पहले हम इसे खाली जगह पर किसी दूश्रे कॉलम में रख देंगे, फिर आप को यहां से उठा कर आजे रखेंगे, तब यहां पर देखिए मैं बता रहा हूं अभी एक ना हुई है देखो सबसे पहले मैं तोड़ा पर एक छोटा करता हूं चूँकि यह वलं नहीं आ रहे हैं अच्छा साथियो मैं फोर्मुले डिलीटी कर देता हूं कि मैं इस सिखा चुपा हूं आपको यह मैंने डिलीट कर दिये तो अब यहां पे चुड़ा इस पेस बन गया है इस पिन करी इसको मैं उसे च्छोटा बढ़ा कर लेता हूं यहां पे लाइन पे दे किलिक से दबाया उपटे और ऐसे करके इस लाइन के जोए च्छोटा देगा तो अब करते हैं यह हिंदी के नंबर मैंने सलेक्क किये बी करना होगा पेस्ट यहां रहें पहले क्या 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 कट अब पेस्ट करते पेस्ट करने के पहले क्लिक करने जहां पर आपको यह लाना है तो मैंने यह क्लिक कर रखा है अब पेस्ट कर दीजिए तो आप देखिए यहां से हिंदी कट चुका है और वो तेल कोलम में जा चु कीजिέ की यहां से कट के option पे जाए है और यहां से बी column में बुल सटार्टिंग में जहां से लेना है heading जहां से कפे क्लिक करें ऐसे बेजक मां कहीं भी खेएं पहले किजा क्लिक करें पैस्ट और क्या करेंगे डिया यहां पेडिया याज अब पेश्ट होती है उसे दूर्सी जगे पर जटने के लिए ठीक है अब हिंदी के जो नंबर हैं यह अब हम यहां ले आएएगे तो यहां से आर्ट के निंबर हच आगे जा चुका है यहां इस के खाली जगे रह चुकी है अब अब दिक है रखसक के वाज अब कॉन ही वीटेगा तो कैसे पहली की तरह पहले सेट करके कट करेंगे उसको के कॉलम पे क्लिक किया ठीक चाहित है साती हो फिर यहां से क्या कि हमने कट कट कुछ गया अब जहां लाना है एक पोलम में लाना है एक मेंटर की डुपली केट कोपी बनाई जाते हैं यानि एक डाटा अगर आपको दो जगे चाहिए सेम तु सेम वही पर वही मैंटर चाहिए दूछी जगे भी तब कोपी का यूज बढ़ते हैं मान के चलिए यह मैंने माप सीट बनाई थे इसमें इस्टुडेंटों के नाम लिखेते हैं अब मुझे कहीं पर अटेंडेंस इस तरह बनाना है तो यही नाम के जवरत कड़ेगी कोई स्कॉलर्शिप की डिटेल बनानी है तब भी यही नाम लिखने होंगे तो बार बार पुरानी जगे से नहीं कटेगा पुरानी जगे से नहीं कटेगा पुरानी जगे भी रहेगा और नई जगे भी आए जाएगा तो देखे करते हैं पहले सेलेक्ट किया मैंने कोपी कर चुका हूँ कोपी के बाद यह इस तरीके दे लाइन साधी है जोटीड लाइन अब बस जहां लाना है उस मैटर को डुपलिएट बनाना है मान जो है इल कॉलम में बनाना है पेश्ट चाहें आप हजारो लाकों बार करिए कोपी एक बार पेश्ट चाहें जितनी बार तो इसके लिए आप तूस्य सीट पा जाएंगे नीचे देखिए यहां से यह सीट तूटा आ रहे हैं हम अब यह मैं पुराना कोई डाटा इसको दिलिप्स कर देता हूं अब मैं कोपी एक बार पेश्ट चाहें कितनी बार में इसलिए कह रहा था देखो हमने एक बार कोपी के बार पेश्ट कर रहे हैं जहां भी क्लिक करके पेश्ट कर रहे हैं वहीं होगा है यह पूरा मेंटर सेलेक्ट करिए ऐसे मां उसका लेफ्ट क्लिक दबा कर डिलिक कर दिए मैं तो पूरी पूरी स्कीट, यह यहां टकी है, आपका सलेक्ट कर लीए, इस से एक उलन से सब्लिक्र से टिक राउठ, यह सारा दूसरी सीट पर दी आ जाए, तो सलेक्ट करके, कोपी बहुत काम में आता है कोपी पेस्ट आप्शन, इसलिए मैं इसमें डीफी बता रहा हूं इस format painter सीखने के लिए साथियों आपको पहले यह इतने option सीखने होंगे formatting के तब समझना आए गए तो पहले मैं इन्हें बता रहा हूं तब इससे बताऊंगे पहले यह जैसे point आ रहे हैं आपने जो copy कट किया था तो आके रहे हैं इन्हें हटाना होना खाली जगे पर double-click कर दो जैसे यहां मैं इस जगे double-click करूंगा तो अपने आप अपर जाएंगे कहीं भी कर दो या नीचे कर दो तो देगो सबसे पहले हम यह यूज करेंगे यह होता है font style साथ यह font यह text में पहले भी बता चुका हूँ यह जो हमारा matter लिखा हुआ है यह हमारे font का style होता है लिखाई का style पिर्छे एक्षर मोटे एक्षर पसले एक्षर किस तरीके के बनाने हैं तो अभी यह जो style रहा है सब्सक्राइब करेंगे और यह यहां से पॉइंट आ रहा है इस तक क्लिक करेंगे यह पॉंटों के style यहां पर आप ध्यान देना इनके जब भी मैं किसी style पर जाऊँगा तो पीछे सब्सक्राइब करेंगे और यहां से नीचे तक स्टाइल रहते हैं किसी पर भी ऐसे कर्सन दे जाएंगी मान दो मैंने ब्रत इसके प्रेंटी लिया तरहें कैसे style क्या होता है अच्छा size बढ़ाना हो तो size के लिए option है 11 है font size normal 11 होता है बाकि आप इससे बढ़ा सकते है 12, 14, 16, 18 यह कर लिए अब साथियों आप क्या होगी सारी कट गए यह नंबर दिखाई नहीं दे रहे वो आपका space कम है ना जो row है उसकी height कम है बढ़ा दीजिए उसको कैसे कोई column रहते चोटा बढ़ा है तो साइंस कट रहा है तो आप उपर दिखी कि यह मैं first lecture में देता चुगा तो यह तो हमें करते रहना पड़ेगा जब data बढ़ा चोटा करेंगे तो इस तरीके से size बढ़ा सकते हैं और यहीं से कम कर तो इसमें आपका इस तरीके से size बढ़ द है ठीके ना तो इसमें हम हातों से भी लिख सकते हैं size 24 है यहां से किलिख करा मैंने लिखका 100 अब 100 पर जैसे एंटर मारेंगे तो 100 हो गया होगा बढ़ा करने पर दिखाएगे तो आप इसमें maximum size कितना कर सकते हो ऐसा नहीं साथ ही कितना भी बढ़ाने से को मैं लिखके लेकर 409 यानि 409 के बीच में ही रख सकते हैं तो यह कोर्शन ट्रिपल सी में यहां ओ लेवल में आ जाता है और वोट इसमें maximum font size in MS Excel तो MS Excel का maximum font size कितना कर सकते हैं तो आपका answer होगा उसमें चोइस करना था 409 अब मिनीमम पूछता है what is the minimum font size in MS Excel तो 1 हो रहा है तो यहां धियान देने की बात है minimum font size कह रहा है या minimum page size कह रहा है अगर बात minimum page size या seat की कहता है what is the minimum zoom size यह है front size अगर zoom कहता है तो zoom होता है यह page को बढ़ा करना इससे हमारा यह page जो बढ़ा दिखने लगता है इसमें सारा data भी बढ़ा दिखने लगता तो यह maximum होता 400 यह देखें MS Word में 500 तक maximum zoom होता और Excel में 400 परसेंट होता है यह triple tier लेवल वाले बच्चे विल्कुल यहां से रटने इस चीज को आहीं जाता है एक सब्सक्राइब यहां से नीचे करेंगे कम करेंगे तो minimum होता है वो 10 परसेंट है तो अगर zoom size कहता है तो zoom size 10 से लेकर 400 तक है और font size कहता है है तो font size है 1 से लेकर 409 तक है वहते नॉर्मल जो है आम 11 पर ही बर्थ करते है 11 font size है और इसको यहां से फेट चोटा कर लेता है यह हो नेक्षा बोल्ड पहले पेज को तोड़ा zoom कर लेता हूं डाटर तोटा जिख रहा है यहां से नीचे corner से राइट corner से zoom कर लिया मेंटर बोल्ड होता है डार्क करना किसी चीट को heading बना अभी यह ओल्रेटी बोल्ड है सारा मेंटर क्यों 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 जल्ल हो रहा हो आइकन को यहां से जल्ल हो है तो सम्झों applicable है आप यहां से इसे select की लिए अब बोल्ड है रटाईए तो आपका डाटर नोर्मल हल्का भी में लगए तो कोई heading ब कहना है जैसे मुझे dark करने है तो इनने select करके bold करने ऐसे किसी चीज को ज्यादा हाइलाइट करना हो तो उसके लिए बोल्ड दिए करता है आई मींस italic तिर्शा करना इस ते यह जो style है तिर्शा हो जाएगा आई पर क्लिक करने से फिर ससीदा हो जाएगा यू मींस underline इसका करेंगे अंडर लाइन आजाएगी double underline देनी है इस point को खुल यहां से double underline को क्लिक कीज़े double underline आजाएगी और यहीं से नहीं लेनी underline तो underline पे दोबारे उसके क्लिक कर दीजे हट जाएगा तो यहीं से आती है यहां से जो action apply होगा वहीं से वो हटेगा ठीक है ना next option ही आता है border साथ यह बहुत ही ज्यादा important option है यह border बहुत ज्यादा important इसके बिना तो आप excel में कोई भी data align ये set नहीं कर सकते data लिखना अलग चीज है और उसको page पे print out निकालना same format में अलग चीज है अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूं आप सोच रहे होंगे यह जो उमने data लिखा अगर print कर दें तो same to same ऐसा page पर आजाएगा नहीं नहीं आएगा कैसा आएगा दिखाता हूं किसी भी अगरी चीज का आपको print preview देना हो कि print पर कैसा आएगा जरूरी नहीं कि आपके पास printer हो वह चीज़ें अलग है ना हो तब आप देख सकते हो उसके लिए यहां पर इसमें यहां पर करोंगे तो प्रिंट कमांड चली जाएगी वह प्रिंट की मैं विंडूज को आपको अची तरह बताऊंगा कि आप प्रिंट करेंगे तो ऐसा आएगा प्रिंट पे यह देगो जूम करके दिखाता हूंब आपको दिखने रहा हूँगा बीच में किलिक कर दो कि तहीं यह है तो क्या कमी दिख रही है इसमें आप सोच रहोंगे आथ हो रहा है सभी नहीं साथिओं इसमें बॉर्डर नहीं आ रही है दूसरी चीज तक प्रिंट का रहा है आगे जो हमारी टोटल आवज ते वो कहा रहे हैं वह उपर नहीं पेच्छ पर देख लो यहां ते उपर नेक्स पेच्छ सब्सक्राइब यह उपर गाले यह तो शाथ ही ओमेंग खेल यहां का खाली लिखने से बात नही के श्वाइब में जोड़ो रीति कर दो by एक तो जब आप प्रिंट्ट प्रिव्यू देखते हैं तो इस तरीके की दो टेट लाइन डेखो ये जी के बार में दो टोट सी लाइन आरे और नीचे कहा तक आएगा यहां से पेज को आप डाउन करके देख सकते हैं मैंने नीचे किया था भी ऐसे करके यहां फिर इस पॉइंट पर कर दो यह माउस में जो भील होता है स्क्रॉल उसको आप नीचे की तक गुमाईए तो यहां जाएगा और 46 पेज आनी 46 तक लंबाई बड़ा complicated सा लग रहा होगा लेकिन कुछ नहीं आप दिहान से समझिए यह lines बताती है आपका पहले पेज के इतने डाटा आएगा यह जो आए लाइन से अंदर का और इससे आज़ा आगे का वह दूछरे पेज के जाएगा प्रिंट प्रिंट प्रिवीव दूबारे देखि तो पहली बात हम यह चाहते हैं मालनों average तक का total average भी यह previous परो इसी page पर आजा है तो आप इनकी spacing कम कर दो इसे line उमें गया है पा रहे है इतना सारा इसे कम कर दो जब जगे मिलेगी तो वह पिछले page से इसी page पर आजा है कैसे close करो अभी हम देख रहे हैं Hindi में देखे इसनी आजए एक स्ट्राइट है तो अभी यह देखो जी के बाद आ लिए dotted line यह हमें यहां तक लानी है अब इस तक तब आएगा एक मीट पर आज़ा तो आप और यहां से line पकड़के अंदर की दरस करना है यहां से यह अंदर की दरस करना है तो देखे टोटल तो आ चुगा है अब जी के बदले एच तक आगी है यह लाएं यहां से science को जहां इस पेस ज्यादा उसे कर दीजिए सब को करने की लिखत नहीं है तो देखे एवरेज तक आगी है यह से हम कम करते रहेंगे और यह कॉलम जेगा डिलिट कर देंगा लेकिन फिलाल हमें यहां तक बही है अब आप देखे डाटा अच्छा साती हमें एक चीज़ और बता दू यहां से प्रिंट प्रिव्यू देखने की सोट कट कमांड लिख लीजिए क्या है क्या है कंट्रोल के साथ F2 का बटन फंक्शन की जो होती है सबसे उपर की लाइन सबसे उपर की लाइन देखें कीबोड पर जिसमें F1 F2 F3 लिख है तो कंट्रोल का बटन दवा दीजिए एक हां से एक फिंगर से और F2 का बटन दूसरे फिंगर से दवाईए तो प्रिंट प्रिंट प्रिव्यू फूल का सामने आ जाएगा ठीक है साती हो यह आ रहा है बी देखें से पना करने चाहिए जी तो हमें तो अपने मैंने उतना करना होता जीतने पर हमें लाइने चाहिए तो मैं तो अपने matter पर लाइने चाहिए matter तो select कर लिया अब यहां से यह जो option है यह काम में आएगा बोडर का इसे point पर से यहां से खोलना अब खोल के काफी सारे option है आप सोचे होगे इतने सारे क्यों है यह इसलिए है जब हमें आपको table की setting करनी हो उसके लिए अब जरूरी थ होता है एक दो लाइन ऊपर है एक लाइन बीच में है एक लाइन है चार पांट लाइन है सारे में तो नहीं बनती table कोई भी आप किजी भी company का बिल उठा कर देख लिए तो मान के चलिए मुझे बस इस matter की चारो तरफ बोडर देना है यहां से बस बाहर बाहर आए बीच में आप की अब किसी घट रहा हो तो आप यह समझ लेना आपका मेंटर अगले पेज़ पर जा रहा है तो इन कॉलमों को मिला लेना आपस चोटा कर लेना जो यह मैं बसाय देए नैसे मिला लेना तो एक पेज पर जा जाए अब मैं चाहता हूं इक लाइन इस एडिंग के नीच नीचे चाहिए बत उतना यह फालतो एक्ष्ट्र मत करना इतना रखो आप मुझे इसके नीचे लाइन देनी है तो आप अब यहां से आउंसाइड बॉर्डर नहीं लोगे आउसाइड नहीं लेना आपको लेना बॉटम यह इसके नीचे लाइन लेनी है क्योंकि उपर तो आ तो आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्यों इतने डिटेज बता रहा हूं कि बिल गूप वगरा यहां कुछ चीज होते हैं उसमें सारी लाइन ना देखें अब मुझे जो इसमें राइट साइड में इधर देना है यहां से जाएंगे और यहांसे कर देंगे राइट लाइन आगे थोड़्य कि दिखने लगता है अब यहां से आप प्रिंट प्रिव्यू देखिए तो आपको डार्प लाइए अब आप आती है सारे पेक साथ बस इस पर ट्लिक कर दिए जितना डाटा सेलेक्ट था उस पूरे पर बोर्डर आ गए होंगे अब आप यहां से प्रिंट प्रिजू देखिए यहां इसे जाएए और यहां से कर दिजिए नौ बॉर्डर जाएंगे गए आप देखेंगे तो आप बोर्डर नहीं आ रहे हो खाती हो अब सारे पर देने हो फिर बार बताता हूं बस सलेक्ट कीजिए सारा और इस बार में जो सारा देना हो तो बहुत सिंफल है अब यहां से देख बड़ड कोई कलर करना है तो दो सलेक्ट करके जाएंगे आप वह कर देना है पीछ इसके पीछे चलर अपद्ध कर में यहां से करेंगे आं यहां से इसमे थी अच्छा लगे वह दे सकते हैं तो कैसे देखें है Constant आए हो यहां सब्सक्राइब कर देंगे मानलों ग्रीन लेना यह सब्सक्राइब कर लिए और जहां से कलर दिया दा पॉइंट से को कोलना और यहां पर ही जोगा अगर आपको पीछे कलर ना भड़ना हो तो मैंटर को क्या कहते हैं टेक्स्ट यहां से इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करो जैसे यहां से गए ग्रीन किया यह से लिए इस इस आत्यों इसे यह मुझे करना है रेड कलर सेलेक्ट किया जितना सेलेक्ट करेंगे उत्मे में कलर आ जाएगा यह है तो बोटम डाउन के ओप्षन जैसे मुझे यह हमारे जो हैडिंग्स हैं अभी हम देखना है पहले ना ऐसे ने को हाइट बड़ी कर लेना तब समझना आएगा यहा यह मुझे बीच में लेने होगे यह सब बीच में आएं तो उसके लिए इस पर क्लिक करना है सेलेक्ट करके जितना सेलेक्ट होगा दियान देखना है सेलेक्ट करना है सारा सेलेक्ट कर दो के लेने हो तो इस पर कर दो यह टॉप के लिए है यह सेंटर के मिडिल के लिए है और यह हैं डाउन तो तीन ओप्षान होते हैं टोफ सेंटर और यह साथ ही और लफ्ट राइट सेंटर अब आप आड़ को ध्यान देना और लेट से मिल के तो हैं इसको क्लिक करने, ये लैप्ट के लिए, ये रैट के लिए, ये सेंटर, के लिए दोस्तों, next option है alignment का data तिर्छा करने के लिए यहां से हम यह heading is इनको ज्टोदा तिर्छा लेना है डाइनल सेरी में तो यहां से जाना और यह देगे उपर को तीर जा रहा है इस icon के घ्यान दे उपर को तीर जा रहा है इस देथा में तीर जा रहा है उस जी तो यह ब्रस ब्रस के प्रफ इसको के लिए नियुक्त के लिए भी लिए जाएंगे तो यहां से पजए देख वॉतेट यह वाला लेना तो एसे टैक्ष अप यहां यहां भी ऐसे दिखायए देगे साथियों सीधा करना थोड़ा ता कउश्छा करना थोड़ा देखे यहां पर सीधा करना स्था कोई अप्शन नहीं है आप यह भार नहीं हो तो डारेक्ट शीधे नहीं हो सकते हैं फिर उसके लिए हमें इसी में custom option में जाना होता है सब से नीचे वाले हैं यह format cell alignment इसके क्लिक करेंगे और यह देखे ऐसे तिर्चे हो रहा है यहां पर कितने degrees 45 degrees पर जा रहा है इसको सीधा कर दो यह red point है इसको पक्ड़ो और इसको बिल्कुल सीधा कर दो एसको straight अब ok करेंग करेंगे तो यह सीधा हो जाएगा ठीके साती हो next यह हमारे जो option है है decrease indent यानि matter को आगे पीछे करने है तो बात की एक बार देखो अभी कर समयाता हूं यह जो हमारे heading है left से मिलके आ रहे हैं इसको बड़ा कर लो column को तोड़ा से चोड़ा ही बढ़ा दो इसकी यह line को कर से ले तो अगर हम इसको यहां से center करते हैं तो बहुत ज्यादा हट जाएंगे मुझे थोड़ा अटाना है तो यहां पर आगे यह option fail हो जाते हैं हमारे तब यह उज़त है indent वाले है यह right को यह जादा है ऐसे करते हैं थोड़ा हट गया है और अटाना है right तो अपनी मर्जी से जित जादा लाइने लिखने के लिए और यह जादा लाइने के लिए लिए नहों मैं बता रहा हूं देखो कैसे अभी यह social science वर्ड है तो यह जो social science है हम इसे पूरा देखना चाहें तो कितनी जाले ज़गे इस आ रहे हैं इनके 2-3 कोलमों के बराबर जगे में जाता है इतनी ज आप देखो सी के बारे यह नीचे पहुंचा है तो कोलम की विद यानी चोड़ा ही बढ़ा जो तो उपर नीचे नहीं होगा देख लो कैसे मैंने ऐसे बढ़ा कर दिया अब आप वहां किलिक करते रहा उपर नीचे नहीं होगा जब उसे जगा कम मिलेगी तभी उपर नीचे होगा अब इसको एको कम जगा कीजिए यह तहले के अब इतना बड़ा है मैं चाहता हूं इतनी जगह में फिट हो जाए तो इसके क्लिक करो रेप्टेक्स करते ही फिट हो गया उपर दीचे लेना थोड़ा और छोटा रहो बाद मैं यहां सेंटर रहो बन गया है किलियर नेक्स ओक्षन है मर्ज एंट सेंटर मर्ज होता है लाइनों को मिलानी के लिए मान के चलो मुझे ऊपर कोई कि हेडिंग लिखना है तो ऊपर तो जगे ही नहीं है तो एक रो बढ़ा लीजिए यहां बन पर क्लिक करा बन नमबर के पूरी रो सेलेक्ट हो गए अब मैं यहां से बताया था इंसर्ट में इंसर सीट रो तो आगे उपर दो यहां सोवट की बताया थी कंट्रोल के साथ प कर दो लखना है तो आप यहां से इता को स्लीक की जिए सफलेक्ट करे ने कि यहां प्रौल के निक्रोफ कि लंगे क्लिक कर जाएं अब यहां पर आप इसमे कुछ भी लिखते हैं जैसे ने लिखता हूं मैं और यहां से आप लार्ज कर सकते हैं और यहां से बोल्ड दिए इसे ही मैं चाहता हूं यहां ते इतनी लाइने रफ हो जाएं बीच की लाइने मिला ज्याएं तरह मर्ज कर दीजिए यह बाकी का अधूर बढ़ा थो को द बघंडे लेक्ष विदर अब अच्या तो यह जो हमारा दाता है मार applying धर रहे हैं यह सिंपल लिखा हुआ है जैसा हमने लिखा वैसा अगर मैं यहां जेनरल की जगे नंबर कर दूँ यहां से कोल के नंबर तो यह दसमलब के दो उंको तक हो जाएगा यानि पॉइंट के बाद दो दो उंको और आ जाएगे यानि जो कोई रुप्यों पैसों में काम होता है उ कि हैस मैंने पहले भी बताया था जगे कंपड़ में तो हो था यह गोलम की थोड़ाई बढ़ा भी थे तोड़ी भी तो जैसे हमने यह उप्समें पर्सेंटेज में इंच किया था जब पॉइंटों में बात के दीजिए नहीं आ रहे हैं पहले जैसा करना हो तो यहीं से जा हैं तो इसी में करन्सी में और भी सिंबल देखते हैं रुपीज का सिंबल है दोलर है इसमें भी यह को बता रहा हूं हूं देखते हैं अक्षरों के साथ तो फोड़ा गैप हो जाएगा इस तरी कि यह मैं बताई चुका हूं इनकी कॉलमों के बढ़ा देने प्लेन करना हो है तो कुछ निंगरना जन्रल करना है यह है यह आसे जाकि जोड़ लिए कर देगे तो इस पर डेट मंस यह मा जाएगा तो आप डेट मंस सब्सक्राइब लेक्षा को लेना है ताइम कर देंगे तो दंटे मिनट सेगें और प्लेन दखना है डाटा अपने हाथों से लिखना जो जंगर तो इसमें आता है आपका करंसी का जो मैं बता आता हूं और भी ऑप्शन होते हैं यह डोलर का निसान है इसकी जगे मैंने यह लिए पाउंड होता है लंदन रिटेंग की कर यहां से क्लिक करेंगे तो यह हर कंट्री के सिंबल इसमें दे रखते हैं आप देख सकते हैं जाद अफर देखें डॉलर चलते हैं बाटिया लगले कि यह जैते चाइना की करनसी यह से होती है यह यह आ गई कर दो अपने इंडिया की करनसी रह होता है कटा हूँआ तो वह लेकिन जिसके प्रॉंट इस्टोंगा उसके नहीं आया गाए जो कि यह जो रुपीज का सिंबल है फादमा है वार्मल करना है यहां से जर्नल कर देंगे पर्तेंटेंटेज में सभी क्या इस तरीके से पर्तेंटेज के मार्कस बनके आ जाएंगे और यहीं से जर्नल हो अब यह जो मैंने टाइप किया है इतनी बड़ी-बड़ी संख्या है तो आपने देखा होगा जब बड़ी गिजित होती है तो उन्हें हर सेक्ड़े पे कोमे का निसान लगता था मुली टाइप क्लिक कर देखें तो आप देखें हर सेक्ड़े पे कोमा लगता आदेखें तो यह टोटल बग्एर पड़ी पड़े में आसानी वह जाती है इसकी न हुआ जिलिए तो को मैं यहा से गए जंडल कर देगे पहले की तरह हो गया यह दसम्लब के कितने अंको तक आपको डीजिक लेनी है जैसे अब के टूटल लिखा चाहता हूं इसके आगे 10 अमलब के 2 उनको तक आया जो तो तो 3 सेटर के 00 पैसे या कोई पैसे मज़ए से काम हो तो जनरल कि नंबर कर देंगे बताए तक मैं यह आ गया लेकिन 2 से जादा अंको तक निकालना हो तक चार अंको तक पॉर्मूलेशन के इससे बढ़ा हो तो कभी पूरा नहीं कटेगा हो 3.33333 अनन तक ऐसी चलता रहेगा इन 3 लिख तो उसमें होता क्या है हम मानलोक दो अंको तक दिखाना चाहरे हैं तो 3.333 लिख देंगे तो साथ ही हो मैं समझता हूँ आज के लिए इतना काफी है काफी लंबर लेक्चर हो चुका है यह भी आप पहले इतने सभी यह उपसंस करके देखिए फिर बाकी में लेक्चर 4 में आप सभी के आगे यह आगे के कुछ फीचर्स लेकर आऊंगा तक तक के लिए आप हमारे अन्यवाद, थैक्ट वेरी मच, जय हिंग, जय वारत